दोस्तों अगर आपका पेश्बुक पेज है और आपका क्राइटेरिया पूरा हो चुका है जैसे कि आपके दसजार फोलोवर और आपका जो वाच टाइम है वो पूरा हो चुका है तो आपको इनी स्ट्रीम एड ओपन करने के लिए चालू करने के लिए मोनेटाइजिशन ओन करने के लिए आपको डवलू एड बेन फोर्म को संबीट करना पड़ेगा जी हां दोस्तों क्राइटेरिया करने के बाद आप इनी स्ट्रीम एड को आप पूरा कर सकते हैं उसको एड करने के लिए दोस्तों आपने यहाँ पर चूज यह फाइल पर क्लि कर देना है दोस्तों अगर आपने यह वीडियो देख लिया है जैसा कि आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हैं उस वीडियो को देखने चेब आपसारी इस्टे पॉलो करेंगे उसके बाद आपको wadbin form आपको download करना है और इस form को अच्छे से आपको feel करना है क्या क्या यहाँ पर आपको देना है उसके बाद आपको यहाँ से wadbin form संबिट हो जाएगा तो इस प्रकार से आपका जो भी payment है वो कभी भी delay नहीं होगा आपका payment 100% आपको मिलेगा अगर आप wadbin यह form नहीं बढ़ते हैं तो आपका 30% कटके आपको payment मिलने वाला है तो यह बहुत ही जरूरी form है जो कि wadbin के नाम से आप किसी भी website से कहीं से भी इसको download कर सकते हैं और दोस्तों जो मैंने वीडियो बनाया है पिछला उसमें आप वहां से भी download कर सकते हैं बिल्कुल अच्छे से हैं और PDF को इस पाइल को आपको download करना है और PDF editor के अंदर जाकर इसको edit करना है जैसा कि नाम, address, कुछ भी यहाँ पर यहाँ पर बताने वाला हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका जो यहाँ पर मांगा हुआ है सारा name of individual you who the benefit owner जो होनर है उसका नाम आपको यहाँ पर फील कर देना है जैसा कि मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ जैसा कि आप यहाँ पर इसको फील कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर फील करने के बाद आप country पर जाएंगे country of ownership तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको अपनी country सेलेक्ट लेना है जैसा कि आप इंडिया से हैं तो इंडिया आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है तो तीसरे जो option के अंदर नीचे की side में आपको दिखाए देरा जैसा city, town, state और आपको जो postal code है वो आपको यहाँ पर फिर से बर देना है यहाँ पर आपको बरने के बाद इसके सामने आपको country दिखाए देरी यहाँ पर country पर आपको अपनी country चूज करना है तो दोस्तों इस परकार से आपको करना है और चोटवा जो फोर्म है जो चोटवा जो step है वो आपको यहाँ पर दिखाए देरा जो की mailing address यानि आपको mailing address में city town, चोटवे स्थान की नीचे city town, state provide include postal code यह भी है तो यहाँ पर भी आपको खुछ नहीं बरना है यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो छोटवा जो नंबर है उसका जो फोर्म है वह हो यहाँ पर country आप भर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको country बर देना है पांचवी इस्तान पर US जो भी आपका है वो आपको यहाँ पर different number जो आपको भरना है वो बिल्कुल main चीज आपको यहाँ पर पांचवी नंबर पर नहीं है यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे कि तरब जो 6 भी है इसके अंदर आपको यहाँ पर tick mark लगा देना है और दोस्तों जो 8 वा है जो 8 वा option आपको दिखाए दे रहा है date of birth यहाँ पर आपको पहले महिना बना है फिर date बना है फिर year बना है जी हाँ दोस्तों इस प्रकार से आपको यहाँ पर date of birth आपको लगा देना है तो दोस्तों यहाँ पर जो पस्ट पार्ट है वो पूरा हो चुका है second part में मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से आपको क्या करना है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते है second part आपके सामने आज सुका है जो कि claim of the text जो कि आपको दिखा दे रहा है यहां पर आपको कुछ भी नहीं करना है तो दोस्तों यहां पर सेकेट पार्ट के अंदर आपको कुछ भी एंटर नहीं करना है और पार्ट त्री आ जाता है जो कि सर्टिफिकेशन जी हां दोस्तों पार्ट थर्ड में आपको क्या क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर part 3 यहाँ पर अपने सामने खुल कर open ओ चुका है तो दोस्तों यहाँ पर तीसरे part के अंदर आपको कुछ भी नहीं करना है जैसा कि यहाँ पर signature here लिखा हुआ है जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको इस डबी के अंदर यहाँ पर tick mark लगा देना है जी हाँ दोस्तों सही का mark यहाँ पर लगा देना है एडिटर पर जाकर आप यहाँ पर अपना जो की tick mark लगा सकते हैं और जैसा कि आपको यहाँ पर date जो दिखाए दे रही है यहाँ पर date आप यहाँ पर enter कर सकते हैं पिर यहाँ पर आपको date फिर year यहाँ पर enter करना है और सबसे most बात आ जाती है यहाँ पर जैसे कि यह डिबा यहाँ पर खाली है signature year तो यहाँ पर आपको अपना digital signature करना है जिसके मादेम से आपका फोर्म यहाँ पर संबिट हो जाएगा तो digital signature होते हैं वो आपको अपने या copy के पने के अंदर आप कर सकते हैं सपेद white पने के अंदर आप कर सकते हैं वहाँ से इसको png बना कि यहाँ पर इसको लगा सकते हैं इसके अलावा आप नीचे signature में लिखावा यहाँ पर जिस नाम से आपने signature किया है उस नाम को यहाँ पर नीचे एंटर कर देना जिस प्रकार से अगर आप करते हैं, तो आपका बहुत ही अच्छे से W8BN फोर्म बर जाएगा और आपका पुरा-पुरा payment आपको मिल जाएगा और आपका कुई भी payment में से कट होती नहीं होगा, और आपका कभी भी payment delay नहीं होने वाला, तो इस परकार से आप कर सकते हैं और आसा करता हूँ कि आज का यह forum आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, बहुत ही अच्छा समझ में आया होगा अगर नहीं समझ में आया है तो कुछ आगर आपका doubt है तो आप मुझे comment कर सकते हैं मैं आपके comment की reply करने की कोशिस करूँगा और साथ ही मैं आपको बता दूँ कि इस चैनल पर मैं Facebook के बारे में पूरी वीडियोज बना चुका हूँ और आगे भी कई सारी अपडेट आएंगी तो मैं इस चैनल के मादेम से कई सारी वीडियोज लेकर आऊँगा उसके मादेम से में आपको बताऊँगा कि किस परकार से आप अपने Facebook पेज को ग्रो कर सकते हैं कैसे पॉलोवर बढ़ा सकते हैं कैसे इंकम कर सकते हैं कैसे मोनेटाइज करते हैं सारी जो चीज़े आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी तो वीडियो में बने रहेगा तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक क्योंकि दोस्तों बहुत मेनत लगती है वीडियो के अंदर बनाने में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बसेता हैं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में ने टोप के साथ ने वीडियो के साथ तक लिए जैहिंज जैवाद